So hello guys, good morning, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope काफ़ी पॉजिटिव होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। भाई नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और फिलहाल आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान के एक बहुत ही खूबसूरत शहर और यानी कि झीलों के शहर की, जी हाँ उदयपुर की। गाइस बहुत ही फेमस और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर डेस्टिनेशन है राजस्थान का और इसी के जस्ट साथ में एक और जगह पड़ती है जो कि राजस्थान का इकलौता हिल स्टेशन है, माउंट आबू। तो अगर आप उदयपुर का प्लान कर रहे हैं तो इसी के साथ आप माउंट आबू का भी प्लान कर सकते हैं। सो गाइज अभी बात कर लेते हैं उदयपुर पहुंचने की। तो उदयपुर आप बाय रोड आ सकते हैं मेरी तरह रोड ट्रिप कर कर, और बाय रोड अगर आप दिल्ली से आ रहे हैं तो 682 किलोमीटर समथिंग ये गूगल मैप पर दिखाता है। ऑल दो किलोमीटर्स बहुत ज़्यादा हैं, बट अगर आप आठ बजे साढ़े आठ बजे के आसपास अगर आप चलते हैं तो आप बिलीव करिए आप दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे वाले रूट से चार बजे के आसपास दोपहर में आप पहुंच जाएंगे, या शाम बोल लीजिए, शाम तक आप पहुंच जाएंगे इजीली उदयपुर में। जी हाँ गाइज, और अगर आप लखनऊ वगैरह से आ रहे हैं तो आपको डिस्टेंस बहुत ज़्यादा पड़ेगा, तो पड़ेगा 999 समथिंग किलोमीटर्स पड़ेगा, जो कि लगभग हज़ार किलोमीटर के बराबर ही है। और वहाँ से शायद ज़्यादा टाइम लग सकता है क्योंकि दिल्ली से मैंने रोड ट्रिप किया था तो उसका मैंने आइडिया आपको दे दिया है। फ़िलहाल आगे आगे बात करते हैं तो गाइस उदयपुर पहुंचकर आप अपने बजट को ऐसे प्लान कर सकते हैं कि आप 10 से बारह हज़ार में with a family of 4 people easily 2 days 3 night में उदयपुर को इजीली एक्सप्लोर कर सकते हैं और प्रॉपर एक्सप्लोर कर सकते हैं। सो गाइस बात करते हैं कि हम कैसे कर सकते हैं। गाइस उदयपुर पहुंच के सबसे पहले आप अपना होटल बुक कर लीजिए। हज़ार से 1500 के बीच में आपको विद ऑल दी अमेनिटीज़ आपको वहाँ पर इजीली होटल वगैरह मिल जाएगा। और होटल वगैरह बुक करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है कि आप अपनी ही गाड़ी से अगर आए हैं तो आप उसी के साथ उदयपुर एक्सप्लोर करने निकल जाएं, जिसके लिए कि मैं बिल्कुल कहूँगा नो नो नो, क्योंकि भाई मैंने भी ऐसा ही किया था। बट उदयपुर में जो भी सारी फेमस प्लेसेस हैं, जो भी साइट सीइंग है, वो सारी नियर बाय है। कोई 2 किलोमीटर पे है, कोई 1 किलोमीटर पे है, कोई आधे किलोमीटर पे है, कोई तो बिल्कुल ही साथ में है। तो उन चीज़ों को एक्सप्लोर करने के लिए ना, पहली बात तो अपने को वहाँ पर रास्ता नहीं पता, और दूसरी बात अगर हमें रास्ते पता भी हैं तो वहाँ पर कुछ रास्ते बाज़ार से होके निकलते हैं तो बहुत ही स्टीप रोड हो जाते हैं और ट्रैफिक जैम जैसी सिचुएशन होती है जो कि आपका अननेसेसरी ट्रैवल डेस्टिनेशन में टाइम वेस्टेज का काम करेगी। इससे बेटर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप स्कूटी वगैरह ले लें जो कि 500 से 600 रुपये पर डे के हिसाब से आपको मिल जाएगी, और फ्यूल अप कराकर निकल जाए उदयपुर की जर्नी के लिए। नहीं तो सबसे बेस्ट ऑप्शन जो मुझे पर्सनली लगता है वो है आप वहाँ पर एक ऑटो हायर करें। वो ऑटो आपसे 500 से 700 रुपये लेगा, जो पूरे दिन आपके साथ रहेगा और आपको उदयपुर की सारी लोकल साइट सीइंग वगैरह कवर करा देगा, और वो आपको प्रॉपरली सारी चीज़ें विद टाइम कवर कराता जाएगा और विद फ्रेम कवर करा के जाएगा। जो चीज़ मॉर्निंग में देखने की है वो ऑलरेडी आपको मॉर्निंग में लेके जाएगा, और जो चीज़ इवनिंग में देखने की है वो इवनिंग में ही लेकर जाएगा। फिलहाल अपनी बात कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले आप मॉर्निंग में निकल जाइए। अगर आप वहाँ पर आफ्टरनून में पहुँच रहे हैं तो आफ्टरनून में पहुँचकर आप सीधा निकल जाइए सिटी पैलेस की तरफ, जहाँ पर एक बहुत ही अच्छा नाइट में शो होता है। और वो शो क्योंकि हम कवर नहीं कर पाए थे इसलिए मैं ज़्यादा दिखा नहीं पा रहा हूँ, फिर भी एक पिक्चर है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो शो कितना अंदा अच्छा रहा होगा। और राजस्थानी कल्चर के नियर बाय आप पहुँच सकते हैं उस शो में बैठकर। तो गाइज़ वो शो ज़रूर आप इंजॉय करिए। दिखेंगी लोकल मार्केट्स की, जहाँ पर बहुत सारे लेदरेट प्रोडक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, जो कि उदयपुर में सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। और किसी भी शहर में इतने ज़्यादा लेदरेट प्रोडक्ट्स मैंने अभी तक नहीं देखे हैं, बट उदयपुर के अंदर बहुत सारी शॉप्स आपको ऐसी दिखेंगी जहाँ पर आप ये सारे लेदरेट प्रोडक्ट्स वगैरह परचेज़ कर सकते हैं। तो आप वहाँ अपना मनपसंद प्रोडक्ट परचेज़ करिए।
सो गाइस ये रेस्टोरेंट अपने पहुँच गए।
और उसी के जस्ट सामने आप देखेंगे तो एक बहुत ही अच्छा रेस्टोरेंट है, कोई प्रमोशन नहीं है।
सो गाइस ये रेस्टोरेंट अपने पहुँच गए।
मुझे पर्सनली वहाँ का खाना अच्छा लगा था। मैंने वहाँ पर ऑर्डर करा था राजस्थानी फेमस फूड दाल बाटी चूरमा वाली थाली, और मैंने वही ऑर्डर कर कर खाई और बहुत ही बिलीव मी गाइस बहुत ही अच्छा टेस्ट था उस रेस्टोरेंट का, और वहाँ से व्यूज़ भी बहुत अच्छे आते हैं, तो आप भी ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद नाइट हो चुकी है तो वापस आ जाएं अपने होटल पे और मॉर्निंग में सवेरे निकल जाएं वापस से इसी जगह के लिए जो है सिटी पैलेस। सिटी पैलेस पहुंचकर आप पहले वहां पर चौक पे पहुंचेंगे और उसी चौक पे आप सामने देखें जगदीश टेम्पल को। तो जगदीश टेम्पल में पहले दर्शन कर लीजिए। जगदीश टेम्पल एक फेमस प्लेस है वहीं का, उस चौक पे, और वहाँ से जगदीश टेम्पल पे दर्शन करके आप सीधा जा सकते हैं सिटी पैलेस की तरफ। सिटी पैलेस में क्योंकि शूट वगैरह करना अलाउड नहीं है विदाउट एनी परमिशन, परमिशन अपने पास थी नहीं और परमिशन इजीली मिलती भी नहीं है, इसलिए आपको मैं ज़्यादा दिखा नहीं पा रहा हूँ। आप सिटी पैलेस जा सकते हैं और वहाँ पर अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हैं राजस्थानी कल्चर को, महाराजाओं के लाइफस्टाइल को और हमारी हिस्ट्री को। तो गाइज़ वो एक्सप्लोर करने के बाद आप वहाँ से सीधा निकल जाएं सहेलियों की बाड़ी के लिए। और सहेलियों की बाड़ी एक ऐसा स्थान है जो महाराज ने अपनी रानी के लिए बनवाया था, अपनी सहेलियों के साथ घूमने के लिए। तो गाइज़ यहाँ पहुंचकर आपको बहुत अच्छा लगने वाला है क्योंकि एक वेल मेंटेन गार्डनिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी और ये प्लेस इतना बड़ा है, इतना बड़ा है कि यहाँ पर आपको अच्छा खासा टाइम लगने वाला है। लाइक एक से डेढ़ घंटे का टाइम इसको पूरा एक्सप्लोर करने में आपको लगने वाला है। लेकिन प्लेस इतना अच्छा है कि आपका वहाँ से जल्दी से निकलने का मन नहीं करेगा। और यहाँ की जो टिकट वगैरह वो भी नॉमिनल है, बीस से पच्चीस रुपये पर पर्सन का टिकट है, इसलिए मैं ज़्यादा उसको मेंशन करना नहीं चाह रहा था। तो गाइज़ ये वाला प्लेस एक्सप्लोर करने के बाद आप वहाँ से सीधा जा सकते हैं सुखाड़िया सर्कल के लिए, जो कि वहाँ का एक और फेमस डेस्टिनेशन एक पॉइंट है। सुखाड़िया सर्कल को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं अच्छे से और उसके बाद वहाँ से सीधा निकल सकते हैं आप झीलों के शहर उदयपुर की झीलें देखने के लिए। देखो ऐसे मैं नाम अगर गिनवाने लगूंगा तो vlog बहुत बड़ा हो जाएगा क्योंकि उदयपुर में इतनी सारी झीलें हैं, बट फिर भी मैं एक फेमस कुछ झीलों के नाम आपको गिनवा देता हूँ। जैसे कि आप वहाँ जा सकते हैं फेमस पिचोला लेक के लिए, और आप वहाँ पर जा सकते हैं, आप वहाँ पर जा सकते हैं दूध तलई के लिए और बड्डी लेक के लिए।
और भी बहुत सारी लेक से एक्सप्लोर करने के बाद आप जा सकते हैं इन लेकों के सागर फतेह सागर को एक्सप्लोर करने के लिए। और जब आप फतेह सागर पर पहुंचेंगे तो वो नीला पानी देखकर आपका मन एकदम खुश हो जाएगा और वहाँ पर आप बोटिंग वगैरह भी कर सकते हैं और साथ में कैमल राइडिंग वगैरह का भी वहाँ पर ऑप्शन होता है। तो गाइज फतेह सागर में ये सारी एक्टिविटीज़ करने के बाद आप आगे की तरफ चल सकते हैं। अगर आपने बागौर की हवेली का शो लास्ट टाइम में कवर नहीं करा है तो वो देख सकते हैं, नहीं तो आप जा सकते हैं सीधा गणगौर घाट के लिए। तो गणगौर घाट पहुंचकर आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है और वहाँ पर चलने वाली हल्की हल्की ठंडी ठंडी हवा अगर आप प्रॉपर सीज़न में गए हैं तो आपका मंत्र मुग्ध कर देगी और वहाँ का मौस वहाँ का एटमॉस्फेयर इतना अच्छा है जैसे कि ऋषिकेश का। तो गाइज़ बहुत ही अच्छा है, वहाँ पर आप जाएं, फैमिली के साथ विजिट करें, बैठें और अपना टाइम स्पेंड करें। और उसी के जस्ट साथ में है बागौर की हवेली। बागौर की हवेली आप पहुंचकर लोकल ट्रेडिशन को एक्सप्लोर करेंगे ही और इसी के साथ आपको कुछ हिस्ट्री की चीज़ें भी पता चलेंगी। जैसे कि आप जब अंदर जाएंगे तो राइट हैंड साइड में ही बागौर की हवेली के अंदर आपको दिखेंगी डिफरेंट टाइप ऑफ टर्बाइंस, मतलब पगड़ी। तो गाइस वो जो पगड़ियां हैं जो महाराजा पहना करते थे वो सारी म्यूजियम में अभी भी रखी हुई हैं। उनको आप एक्सप्लोर करने के बाद आप सीधा जा सकते हैं गाइस ऊपर हवेली में। और जैसे ही आप ऊपर की तरफ जाते हैं आपको दिखेगा वहाँ पर मीराबाई जी का टेम्पल, जहाँ वो पूजा किया करती थी। गाइस ये आपको देखने को मिलेगा। और इसी के बाद आप पूरी हवेली को एक्सप्लोर कर सकते हैं, जहाँ पर राजा महाराजाओं के डिनर सेट्स, जहाँ पर बेडिंग, जहाँ पर उनका महल का you know अंदर का आर्किटेक्चर और सारी you know जो कमरे के अंदर चीज़ें होती थी वो सब, वो सारी चीज़ें, लोकल यूटेंसिल्स वगैरह जिसमें वो खाना खाते थे, वो सब पूरा वो लाइफस्टाइल देख सकते हैं। और बागौर की हवेली के टॉप पर जाकर आपको बहुत ही अच्छा व्यू मिलता है। तो वो व्यू पॉइंट के साथ अपनी सेल्फी क्लिक कराना और अपनी फ़ोटो क्लिक कराना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी के साथ गाइज ये शॉर्ट ट्रिप, ये छोटे से आइटिनरी आपका udaipur का दो दिन का कंप्लीट हो जाएगा। और इसके अलावा भी और सारे पॉइंट्स हैं, बट फेमस पॉइंट जो थे वो मैंने कवर करने की पूरी कोशिश करी। अब बात करते हैं कुछ यहाँ की बजट वगैरह की। तो गाइज जैसा कि मैंने आपको बताया, हज़ार से पंद्रह सौ का यहाँ आपको रूम मिल जाएगा। चार से पाँच हज़ार का वन साइड में आपका पेट्रोल या डीजल का एक्सपेंस आएगा विद टोल। और इसके बाद गाइज आपका एक्सपेंस होने वाला है वहाँ पर सात सौ, पाँच सौ से सात सौ रुपये ऑटो वगैरह का, बाकी हज़ार से दो हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से आपका मील वगैरह पे एक्सपेंस होने वाला है। तो लगभग टोटल ओवरऑल ऐड करेंगे तो दस से बारह हज़ार रुपये में आपका बहुत ही अच्छा ट्रिप हो सकता है। और ये मैंने फुल ऑन लग्जरी के साथ, जो कुछ बेसिक लग्जरी है उसके साथ बनाया है। अगर आप इसमें कट डाउन करना चाहें तो आप ट्रेन वगैरह से जा सकते हैं और आप वहाँ पर जाकर स्कूटी वगैरह रेंट कर सकते हैं, और नहीं तो आप रिक्शा वगैरह रेंट करके जा सकते हैं। तो गाइस आप कट डाउन करने आओ तो यार आप बहुत ज़्यादा कट डाउन कर सकते हो। बारह हज़ार की ट्रिप को आप छः हज़ार में भी कर सकते हो, बट ये vlog ऐसा है कि इसमें हम सभी लोगों के लिए सारी चीज़ें बताते हैं, तो इसलिए मेरी ये कोशिश थी, मेरा ये एफर्ट था आप लोगों के लिए। और गाइस अगर आपको ये vlog अच्छा लगा है भाई प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो do subscribe to the channel. और गाइस मिलता हूँ दोबारा कल आपसे एक नए दिन की शुरुआत के साथ एक नए vlog में। Till then smile, keepingyoualive05 आपके भाई की Insta id, जल्दी से जाके follow कर लो। लेटेस्ट अपडेट रील की फॉर्म में सबसे पहले वहीं पर आती है।